हाय नमस्कार किसान भाइयों, आपका एक बार फिर स्वागत है हमारे खेती किसान यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं एक और नई वीडियो लेकर आ गया हूं आपके पास। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे मसूर की फसल कैसी दिख रही है और फली कैसी लग रही है। तो किसान भाइयों, हम आपके लिए दिखाएंगे और अभी इसमें फूल भी लगे हुए हैं, लेकिन अभी एक दो हफ्ते में ये मसूर पटने लगेगी, यानी उखड़ने लगेगी। तो किसान भाइयों, आप देखिए, ये देखिए फली अच्छी तरीके से लगी हुई हैं, किसान भाई आप देख ही सकते हैं। और इसमें फली भरने लगी हैं और ये बहुत सी भर चुकी हैं और कुछ भरने वाली हैं किसान भाई आप देख सकते हैं। और अभी फूल भी लगे हुए हैं, लेकिन फूल ये ऊपर ऊपर लगे हुए हैं, बाद में लगे हुए हैं, तो ये कुछ वक्त बाद सूख जाएंगे, यानी कि इसमें फली नहीं लगेगी। और किसान भाइयों, ये देखिए कहीं कहीं ये सूखने लगी है। तो अब किसान भाई करीब एक से डेढ़ हफ्ते में ये मसूर उखड़ने लगेगी। और इसमें पहले हमने हेलिको इंसेक्टिसाइड को डाला था माहू मच्छर के लिए, तो अच्छा रिजल्ट मिला है। और किसान भाई आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी फसल दिख रही है। और मसूर में थोड़ी सरसों भी उगाई है, आप देख सकते हैं। तो इसे हमने उखाड़ नहीं पाया था, तो इस वजह से ये कुछ ज़्यादा ही फैल गई है, हो गई है। और इसे हम राई बोलते हैं बुंदेली में, तो कुछ ज़्यादा ही हो चुकी है। अब जब मसूर उखड़ेगी तभी ये राई भी उखड़ेगी, यानी सरसों भी उखड़ेगा। तो किसान भाइयों, आप भी कमेंट करके बताइए आपकी मसूर कैसी है, अच्छी है या नहीं, और कितने दिन बाद, कितने हफ्ते बाद उखड़ने लगेगी। आप कमेंट करें, कमेंट करके हमें बताइए। और मसूर बहुत ही अच्छे तरीके से लहलहा रही है किसान भाई, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी है मसूर। ये देखिए किसान भाइयों, फली बिल्कुल भर चुकी है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी फली भरी हुई है। तो किसान भाइयों, ये वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने किसान मित्रों को ज़रूर शेयर करें, जिससे उनको भी ऐसी जानकारी मिल सके। और हमारे यूट्यूब चैनल पर ऐसी ही खेती किसानी संबंधी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और यदि किसान भाई आपके मन में कोई सवाल हो तो आप कमेंट करें, हम आपका कमेंट पढ़कर जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और यदि आप किसान भाई हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और पास में लगी बेल आइकन को दबा लीजिए ऐसी लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। तो किसान भाइयों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को मेरी तरफ से राम राम।